दोस्तों, अगर आप भी obs studio को यूज़ करके लाइव स्ट्रीमिंग करते हो या फिर रिकॉर्डिंग करते हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। जैसा कि आप यहां पर देख रहे हो, मेरा जो Webcam है ये एक सर्कल में दिखाई दे रहा है। यहां पर आप कोई भी शेप सिलेक्ट कर सकते हो, कोई भी शेप आप लगा सकते हो। तो इसे हम अपने obs studio के अंदर कैसे लगा सकते हैं, इसी के बारे में आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। इसके लिए हमें जाना होगा अपने पीसी पर, लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए चलते हैं अपने पीसी पर। यहाँ पर मैंने अपना obs studio open कर लिया है। आप देख रहे हो मेरा जो Webcam है वो यहाँ पर एक राउंड शेप में दिखाई दे रहा है, एक सर्कल में दिखाई दे रहा है। आप किसी भी शेप में इसको लगा सकते हो। आप अगर कोई अपना गेम प्ले कर रहे हो तो गेम में आप अपने कैमरे को इस तरह से कहीं पर भी सेट कर सकते हो, किसी भी शेप में आप इसे लगा सकते हो। और इस तरह से कैमरे का जो शेप है लगाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर आपको दो इमेजेस की जरूरत पड़ेगी। अब यहाँ पर आपको इस तरह की दो इमेजेस यूज करनी होंगी। मैंने यहाँ पर सर्कल शेप में अपने Webcam को रखा है, तो मैंने यहाँ पर दो सर्कल यूज किए हैं, एक व्हाइट कलर का सर्कल है और एक ये ब्लैक कलर का सर्कल है। तो इस इमेज को कैसे बना सकते हैं, बहुत ही आसान है। आप किसी भी सॉफ्टवेयर से इसको बना सकते हो। मैंने इसे फ्री कैनवा से, जो कैनवा की वेबसाइट है वहां पर मैंने इसे फ्री में बनाया है, तो वो भी मैं आपको बता दे रहा हूं कैसे आप इसको बना सकते हो। चलते हैं कैनवा की वेबसाइट पर। यहाँ पर हम कैनवा की वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ से आप इस तरह की इमेजेस को बहुत ही आसानी से क्रिएट कर सकते हो। क्रिएट डिज़ाइन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा यूट्यूब थंबनेल, इस पर क्लिक कर दीजिए। इसका साइज है twelve eighty by seven twenty. यहाँ पर ये आपको खाली एरिया मिल जाएगा। अब इसकी बैकग्राउंड हमें चेंज करनी है। इस बैकग्राउंड को हमें ब्लैक कलर में चेंज करना है। तो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस साइड बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लीजिए। अब हमारी जो बैकग्राउंड है ब्लैक कलर की बैकग्राउंड हो चुकी है। अब हमें एक शेप की ज़रूरत है, सर्कल शेप हमें चाहिए होगी। तो उसके लिए यहाँ पर आप देख रहे हो इस साइड एलिमेंट्स का ऑप्शन आ रहा है, एलिमेंट्स पर क्लिक कीजिए। इसके अंदर आपको शेप का ऑप्शन मिल जाएगा, शेप्स आ रहा है, लाइन एंड शेप्स, इस पर क्लिक कर दीजिए। सी ऑल पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको एक सर्कल सेलेक्ट कर लेना है। आप देख रहे हो जो भी शेप आपको चाहिए वो शेप आप यहाँ से ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ ये वाला जो सर्कल है, ये सर्कल हम यहाँ से ले लेते हैं। ये आप देख रहे हो ये सर्कल हमारा यहाँ पर आ चुका है, लेकिन इसका कलर रेड है, हमें इसे व्हाइट कलर करना है। तो उसके लिए यहाँ पर ऊपर की साइड आप देखोगे यहाँ पर कलर का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हो। मैं यहाँ पर इसे व्हाइट कलर कर देता हूँ। हमारा व्हाइट कलर का सर्कल हो गया। और उसके बाद इस सर्कल की साइज को हम यहाँ से कम या ज़्यादा जो भी आपको करना हो अपने हिसाब से आप इसे सेट करके रख सकते हो। और इसे बिल्कुल सेंटर में हमें रखना है, जिससे ये बिल्कुल सेंटर में रहे। अब हमारा सर्कल ये बन गया, आप देख सकते हो। तो हमारी पहली इमेज यहाँ पर तैयार हो गई है। आपको शेयर के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ एक ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड, डाउनलोड पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो फाइल टाइप है ये पीएनजी ही रखना है और उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक कर दो, ये आपके पीसी में जाके सेव हो जाएगी। तो हमारी जो पहली इमेज थी वो यहाँ पर हमारी सेव हो चुकी है और अब ये जो दूसरी इमेज है ये भी हम क्रिएट करेंगे कैनवा में जाकर। बेसिकली ये हमारे जो webcam है उसका ये एक तरह से फ्रेम बन जाएगा, फ्रेम ये हमारा दिखाई देगा। तो इसे भी क्रिएट कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम जाएंगे OBS पर और देखेंगे वहां पर हम इसे कैसे लगा सकते हैं। तो अब हम वापस कैनवा पर आ चुके हैं, फिर से आपको क्रिएट ए डिजाइन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यूट्यूब थंबनेल आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब आप देखोगे फिर यहाँ पर जो इस तरह का स्पेस आपको दिखाई दे रहा है, आपको बैकग्राउंड चेंज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हमें बेसिकली एक सर्कल चाहिए जो हमारे webcam का एक तरह से फ्रेम बन जाएगा। तो उसके लिए हम जाएंगे एलिमेंट में और यहाँ से हम शेप को सिलेक्ट करेंगे। मैंने यहाँ पर ये वाला सर्कल यूज़ किया है, इसे मैं आपको यहाँ पर ले लेते हैं। ये हमारा सर्कल यहाँ आ चुका है, वहाँ पर इस तरह से बड़ा करके इसको सेंटर में रख देंगे। हमारा सर्कल यहाँ पर आ चुका है। इसके कलर को हम चेंज कर देते हैं। जो बीच वाला कलर है इसका, ये वाला कलर, इसे मैं कर देता हूँ बिल्कुल ब्लैक कलर का। इसे मैं ब्लैक कलर सिलेक्ट कर ले रहा हूँ, तो ये बीच का एरिया हमारा ब्लैक हो गया। और इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसका जो दूसरा कलर है इसे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ ब्लू कलर का। ठीक है, तो ये हमारा सर्कल यहाँ पर तैयार हो गया है। तो हमारी दूसरी इमेज भी यहाँ पर इस तरह से तैयार हो गई है। और उसके बाद शेयर के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमें पीएनजी सिलेक्ट कर लेना है। ये हमने पीएनजी यहाँ सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड, इस पर आपको टिक कर देना है, जिससे जो हमारी बैकग्राउंड है, ये व्हाइट कलर की जो बैकग्राउंड है ये भी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। केवल ये जो हमारा सर्कल है ये ही हमारा शो होगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड पर क्लिक कर दिया। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए, ये इमेज हमारी सेव हो जाएगी हमारे फोल्डर में। अब इन इमेजेस को कैसे यूज करना है OBS के अंदर, चलते हैं अपने OBS पर। जब हम obs studio के अंदर नॉर्मली अपने webcam को ऐड करते हैं तो यहाँ पर प्लस के बटन पर क्लिक करके वीडियो कैप्चर डिवाइस पर क्लिक करके अपने कैमरे को सिलेक्ट कर लेते हैं और हमारा webcam यहाँ पर ऐड हो जाता है। लेकिन हम यहाँ पर थोड़ी सी ट्रिक यूज करेंगे, उसके लिए आपको यहाँ पर एक सीन क्रिएट करना होगा। प्लस के बटन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर इस सीन का कोई भी नाम आप देना चाहो आप दे सकते हो। मैं यहाँ नाम दे देता हूँ OBS 1। ठीक है, उसके बाद ओके पर क्लिक कर दीजिए। अब हमारा एक सीन यहाँ पर क्रिएट हो गया OBS 1। अब आपको यहाँ पर सिंपल प्लस के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको वीडियो कैप्चर डिवाइस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको अपना webcam सिलेक्ट कर लेना है। ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हमारा webcam यहाँ पर दिखाई देने लगा है। तो यहाँ पर हमने जो सीन क्रिएट करा था OBS 1, उसके अंदर आपको अपना webcam ऐड कर देना है। मैंने यहाँ पर अपना webcam ऐड कर दिया है। इस समय ये नॉर्मल यहाँ पर शो हो रहा है, नॉर्मल दिखाई दे रहा है। अब आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है, आपको यहाँ OBS 1 करके ये लिख के आ रहा है, जो हमारा सीन था यहाँ पर लिख के आ रहा है। इस पर आपको राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर फिल्टर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, फिल्टर्स, फिल्टर्स पर क्लिक कर दीजिए।
जैसे ही आप फिल्टर्स पर क्लिक करोगे यहाँ पर इस तरह से ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको प्लस के बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप प्लस के बटन पर क्लिक करोगे अब आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखाई देगा image mask ऑब्लिक ब्लेंड, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ओके कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसे सिलेक्ट करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा टाइप पाथ, ये कुछ भी नहीं आपको छेड़ना है, आपको ब्राउज पर क्लिक करना है। ब्राउज पर क्लिक कर दीजिए और जो इमेज हमने बनाई थी, हमने दो इमेज बनाई थी, तो हमें यहाँ पर पहली वाली इमेज सिलेक्ट करनी है अपनी, ठीक है। तो हमारी दो इमेज थी जो हमने यहाँ पर सेव कर रखी थी, ये वाली जो पहली इमेज हमने बनाई थी इस इमेज को हमें यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद ओपन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करोगे आप देख सकते हो हमारी जो सारी जो बैकग्राउंड थी वो सब कुछ चेंज हो गया और केवल यहाँ पर सर्कल में हमारा वेबकैम दिखाई दे रहा है। अब आपको यहाँ पर क्लोज पर क्लिक कर देना है। अब इसको आप एडजस्ट करना चाहो तो इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हो इस तरह से। आप अगर एडजस्ट करना चाहो इसे, जैसे आपका जो मान लो मेरा हेड अगर इस तरह से आ रहा है तो इसे मैं आराम से इस तरह से कहीं पर भी इसको एडजस्ट कर सकता हूँ। थोड़ा बहुत इधर उधर मुझे करना है तो मैं इसे कर सकता हूँ और इसकी शेप को भी मैं चेंज कर सकता हूँ। जैसे मैं चाहता हूँ इस तरह से इसे मैं रखना चाहूँ तो मैं इस तरह से इसको छोटा करके कैमरे को मैं अपने जो वेबकैम के साइज को इस तरह से यहाँ पर कर सकता हूँ। और इसे जूम करना चाहूँ तो मैं जूम भी कर सकता हूँ। इस तरह से आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। तो अब हमारी ये परफेक्टली यहाँ पर एडजस्ट हो गई। लेकिन आप देख रहे हो जो हमारा वेबकैम है वो थोड़ा सा सूना सूना सा लग रहा है ना, इसके चारों तरफ बॉर्डर नहीं आ रहा है ना, जो रिंग आनी चाहिए वो नहीं आ रही है। तो उसी के लिए हमने दूसरी इमेज बनाई थी, दूसरी इमेज बनाई थी वो हमारा रिंग का काम करेगी। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पर एक छोटा सा और काम करना होगा। इसको आप भूल जाइए, अब आपको एक दूसरा सीन क्रिएट करना होगा। सेकंड सीन हमें क्रिएट करना है, तो यहाँ पर हम प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे और एक दूसरा सीन हम बनाएंगे OBS 2। एक दूसरा सीन हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिया। ओके, ये हमारा दूसरा सीन आ गया। अब इसके अंदर कुछ भी नहीं है अभी, आप देख रहे हो ये ब्लैंक है। अब इसके अंदर आपको क्या ऐड करना है, आपको सोर्सेज में प्लस के बटन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा सीन। यहाँ आप देख रहे हो सीन का एक ऑप्शन आ रहा है, आपको यहाँ सीन पर क्लिक करना है और उसके बाद जो हमने पहला सीन बनाया था O B S one, O B S one हमने जो पहला सीन बनाया था, ये आप देख रहे हो ये OBS 1 वाला जो सीन आ गया, इस पर हमें क्लिक करना है। ये सीन हमें यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। अब आप देख रहे हो जो हमारा पहला सीन था वो यहाँ पर शो होने लगा, हमारे OBS 2 वाले सीन में ये हमारा यहाँ पर शो होने लगा। अब आपको क्या करना है, जो दूसरी इमेज आपने क्रिएट की थी वो इमेज भी हमें इसके अंदर ऐड करनी है। उसके लिए हमें प्लस पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर इमेज पर क्लिक करना है और उसके बाद ओके कर देना है। इसके बाद ब्राउज पर क्लिक करेंगे और ये जो सेकंड वाली इमेज है इस इमेज को सिलेक्ट करेंगे, ओपन करेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। अब आप देख रहे हो ये जो सर्कल था हमारा, ये सर्कल हमारा यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो सर्कल है ये हमारे कैमरे के ऊपर आ रहा है। इसके लिए इसे नीचे करने के लिए आपको यहाँ पर सोर्सेज में जो हमारी इमेज है इस इमेज को हमें नीचे कर देना है और जो OBS one scene है हमारा इसे हमें ऊपर कर देना है। इसको पकड़ेंगे ऐसे, आपको माउस से पकड़ के इसको नीचे कर देना है, ठीक है। हमारी इमेज चली जाएगी नीचे। तो अब हमारा जो फ्रेम था, ये वाला जो फ्रेम है ये हमारा नीचे रहेगा। अब आपको इसे बस एडजस्ट कर देना है, अच्छे से इसे एडजस्ट कर लेना है जो कि हमारे कैमरे के चारों तरफ ये सही से बैठ जाए। ये हमारा इस तरह से यहाँ पर सेट हो जाएगा। और यहाँ पर जो लॉक का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर इसे लॉक कर दीजिए, इसे भी लॉक कर दीजिए। अब आपका जो फ्रेम था वो तैयार हो चुका है, यानी जो हमारा OBS 2 वाला जो सीन है ये हमारा पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। OBS 2 वाले सीन के अंदर हमारा सर्कल भी है और हमारा जो कैमरा है वो भी यहाँ पर आ चुका है। अब मान लो मैं यहाँ पर कोई गेम प्ले कर रहा हूँ, ठीक है, जैसे मैं गेम वाला सीन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये मेरा गेम यहाँ पर प्ले हो रहा है। अब इसके अंदर मान लो मैं चाहता हूँ कि मैं अपना Webcam भी इसके अंदर शो करूँ, तो अब आपको क्या करना होगा, आपको डायरेक्ट Webcam ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल यहाँ पर जो हमारा गेम प्ले हो रहा है इसमें प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे और सीधा यहाँ पर सीन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है OBS 2 वाला जो सीन आपने क्रिएट किया था, बाद में जो सीन क्रिएट किया था OBS 2 वाला, वो सीन आपको यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। OBS 2 हम यहाँ सिलेक्ट करेंगे तो आप देखोगे हमारा जो पूरा Webcam और हमारा सर्कल सब कुछ यहाँ आ चुका है और इसे हम आराम से कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप इस तरह से एडजस्ट कर दीजिए, जहाँ भी आपको इसे रखना है, जो भी साइज आपको रखना है वो आराम से आप इसे एडजस्ट करके इस तरह से रख सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसानी से OBS studio के अंदर आप अपने Webcam या कैमरे को किसी भी शेप में शो कर सकते हो। अगर आपका OBS studio से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।